पृष्ठ संख्या 142। पथिक।
प्रतिक्षण नूतन वेश बनाकर रंग बिरंग निराला, रवि के सम्मुख थिरक रही है नभ में वारिद माला। नीचे नील समुद्र मनोहर, ऊपर नील गगन है। धन पर बैठ बीच में विचरूं, यही चाहता मन है।
रत्नाकर गर्जन करता है, मलयानिल बहता है। हरदम यह हौसला हृदय में प्रिय भरा रहता है। इस विशाल विस्तृत महिमामय रत्नाकर के घर के कोने कोने में लहरों पर बैठ फिरूं जी भर के।
निकल रहा है जलनिधि तल पर दिनकर बिंब अधूरा, कमला के कंचन मंदिर का मानो कांत कंगूरा। लाने को निज पुण्य भूमि पर लक्ष्मी की असवारी, रत्नाकर ने निर्मित कर दी स्वर्ण सड़क अति प्यारी।
निर्भय दृढ़ गंभीर भाव से गरज रहा सागर है, लहरों पर लहरों का आना सुंदर अति सुंदर है। कहो यहाँ से बढ़कर सुख क्या पा सकता है प्राणी, अनुभव करो हृदय से हे अनुराग भरी कल्याणी। पृष्ठ संख्या 143।
जब गंभीर तम अर्ध निशा में जग को ढक लेता है, अंतरिक्ष की छत पर तारों को छिटका देता है। सस्मित वदन जगत का स्वामी मृदु गति से आता है, तट पर खड़ा गगन गंगा के मधुर गीत गाता है।
उससे ही विमुग्ध हो नभ में चंद्र विहस देता है, वृक्ष विविध पत्तों पुष्पों से तन को सज लेता है। पक्षी हर्ष संभाल न सकते मुग्ध चहक उठते हैं, फूल सांस लेकर सुख की सानंद महक उठते हैं।
वन उपवन गिरि सान कुंज में मेघ बरस पड़ते हैं, मेरा आत्म प्रलय होता है नयन नीर झड़ते हैं। पढ़ो लहर तट तृण तरु गिरि नभ किरण जलद पर प्यारी, लिखी हुई यह मधुर कहानी विश्व विमोहन हारी।
कैसी मधुर मनोहर उज्जवल है यह प्रेम कहानी, जी में है अक्षर बन इसके बनु विश्व की बानी। स्थिर पवित्र आनंद प्रवाहित सदा शांति सुख कर है, आहा प्रेम का राज्य परम सुंदर अतिशय सुंदर है।
अभ्यास।
कविता के साथ। एक, पथिक का मन कहाँ विचरना चाहता है?
दो, सूर्योदय वर्णन के लिए किस तरह के बिंबों का प्रयोग हुआ है?
पृष्ठ संख्या 144। आशय स्पष्ट करें। क।
आशय स्पष्ट करें। क। सस्मित वदन जगत का स्वामी मृदु गति से आता है। तट पर खड़ा गगन गंगा के मधुर गीत गाता है।
ख। कैसी मधुर मनोहर उज्जवल है यह प्रेम कहानी, जी में है अक्षर बन इसके बनू विश्व की बानी।
चार। कविता में कई स्थानों पर प्रकृति को मनुष्य के रूप में देखा गया है। ऐसे उदाहरणों का भाव स्पष्ट करते हुए लिखें।
कविता के आसपास।
एक, समुद्र को देखकर आपके मन में क्या भाव उठते हैं? लगभग 200 शब्दों में लिखें।
दो, प्रेम सत्य है, सुंदर है। प्रेम के विभिन्न रूपों को ध्यान में रखते हुए इस विषय पर परिचर्चा करें।
तीन, वर्तमान समय में हम प्रकृति से दूर होते जा रहे हैं। इस पर चर्चा करें और लिखें कि प्रकृति से जुड़े रहने के लिए क्या कर सकते हैं।
चार, सागर संबंधी दस कविताओं का संकलन करें और पोस्टर बनाएँ।
शब्द छवि, वारिद माला,
अर्थात गिरती हुई वर्षा की लड़ियाँ, अर्थात सागर,
रत्नाकर, मलयानिल,
अर्थात मलय पर्वत, जहाँ चंदनवन है, वहाँ से आने वाली शीतल सुगंधित हवा,
कंगूरा,
अर्थात गुंबद या बुर्ज,
असवारी,
अर्थात सवारी,
अंतरिक्ष,
अर्थात आकाश, धरती और आकाश के बीच की खुली जगह, अर्थात समतल भूमि,
सानु, आत्म प्रलय,
अर्थात स्वयं को भूल जाना,
विश्व विमोहनहारी।
अर्थात संसार को मुग्ध करने वाली।